दोस्तो हमारे सौर मंडल में खुल आठ ग्रह है जिसमें सबसे छोटा और सूरी के सबसे नजदीक वाला ग्रह है बुद्ध जिसे अंग्रेजी में मर्क्यूरी के नाम से जाना जाता है यह नाम एक संदेश्वाहक रोमन देवता के नाम पर पड़ा है क्योंकि यह ग्रह आका प्रत्वी के बाद दूसरा सबसे घना ग्रह कहा जाता है जहां खनीश की अधिकता है यह मुख्य रूप से भारी धात्वों और चटान की विसाल सरचना से बना ग्रह है वज्ञानिकों का कहना है कि बुद्ध की सतह पर प्रत्वी के चंद्रमा की सतह से बिलकुल मिलती गटनाएं नहीं होती है इसका ओस्तन ताफमान माइनस 173 से लेकर 427 डिगरी सेल्सेयस के बीच में बना रहता है जो किसी भी जीव को पल भर में जमा के रख सकता है बुद्ध ग्रह के सतह के नीचे प्रत्वी की तरह ही टेक्टॉनिक प्लेट सक्री है जिसके कारण इस ग् पर भी भुकम्पी गटनाएं होती रहती है यहां की सतह पर कुछ प्राचीन लावा खेत्रों की उपस्तिती से पता चलता है कि अतीत में यहां पर ज्वाला मुखी घतिविद्या होती रही होगे बुद्ध ग्रह को सुबह या साम का तारा भी कहा जाता है क्योंकि यह सुर मंडल के उन पांच ग्रहों में से एक है जो आसमान में नगन आखों से देखे जा सकते हैं बुद्ध के अलावा अन्य चार ग्रह सुक्र मंगल प्रहस्पती और सनी है बुद्ध पर एक दिन प्रत्वी के 176 दिनों के बराबर होता है वैज्यानिकों के मुताबित यह ग्रह लगातार सिकुड रहा है उनका कहना है कि चार अरव साल पहले जब बुद्ध ग्रह की सता सक्त हुई थी तब कि तुल्ना में आज यह ग्रह साथ किलोमेटर छोटा हो गया है बुद्ध ग्रह की सता पर बड़े-बड़े गड़े पाए गये हैं इनमें से कुछ तो सैक्रों किलोमेटर लंबे और तीन किलोमेटर तक गह रहे हैं माना जाता है यह गट्टे शुद्र ग्रहों और धुंकेतु के बुद्ध के साथ टकराव सम्मद्धित खगोली गटनाओं की वजह से बने हैं बुद्ध ग्रह का अपना कोई प्राकृतिक उपग्रह या फिर चंद्रमा नहीं है इसके अलावा यहां की सतर पर अजीब तरह की जुर्या पाई जाती है माना जाता है कि बुद्ध पर अज्यदिक गर्मी के कारण जैसे जैसे लूहे का सिकुडना सुरू हुआ यहां की सतर जुर्यधार बनती चले गई इन जुर्यों को लेबोर्ट सकार्प्स के नाम से भी जाना जाता है और यह जुर्यां एक मेल तक उंची और सैकड़ों में लबी हो सकती है तो दोस्तों बुद्ध ग्रह के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज